नमस्कार। आज हम कक्षा छह की हिंदी विषय की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग 1 में संकलित की गई कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा लिखी गई रानी लक्ष्मीबाई के जीवन पर आधारित कविता झाँसी की रानी का अध्ययन करेंगे। इस कविता को अध्ययन की दृष्टि से दो भागों में विभाजित किया है। आज हम इसका भाग 1 पढ़ेंगे। कविता का सरलार्थ आरंभ करने से पूर्व रानी लक्ष्मीबाई के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। इस कविता में कवयित्री ने अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम की उस महान नायिका के बारे में बताया है जिन्हें हम झाँसी की रानी लक्ष्मीबाई के नाम से जानते हैं। वाराणसी में 19 नवंबर 1828 के दिन पैदा हुई इस वीरांगना का नाम मणिकर्णिका रखा गया था, लेकिन प्यार से मनु कहा जाता था। पेशवा बाजीराव द्वितीय ने इन्हें छबीली कहकर के बुलाया था। झांसी के राजा गंगाधर राव के साथ आपका विवाह हुआ और नाम रखा गया लक्ष्मीबाई। रानी लक्ष्मीबाई ने एक पुत्र को जन्म दिया, परंतु 4 महीने की उम्र में ही उसकी मृत्यु हो गई। राजा गंगाधर राव भी अस्वस्थ रहने लगे थे। संतान के रूप में पुत्र गोद लिया गया, जिसका नाम रखा गया दामोदर राव। कुछ समय बाद राजा गंगाधर राव की मृत्यु हो गई। दत्तक पुत्र को अंग्रेजों ने स्वीकार नहीं किया और झांसी पर अपनी अधीनता स्थापित कर ली। रानी को झांसी का किला छोड़ना पड़ा। रानी लक्ष्मीबाई ने हिम्मत नहीं हारी और उन्होंने अंग्रेजों से झांसी छीन ली। झांसी अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का एक प्रमुख केंद्र बन गया। रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी की सुरक्षा को मजबूत बनाया, महिलाओं की सेना बनाई और उन्हें युद्ध का प्रशिक्षण दिया गया। रानी ने कभी अंग्रेजों के आगे हिम्मत नहीं हारी, सदा उनका डटकर मुकाबला किया। ग्वालियर के पास कोटा की सराय नामक स्थान पर अंग्रेज सेना से लड़ते लड़ते रानी लक्ष्मीबाई वीर गति को प्राप्त हुई।
इस कविता में हम रानी लक्ष्मीबाई के अदम्य शौर्य गाथा को जानेंगे। आइए सबसे पहले इसका सस्वर वाचन करते हैं।
सिंहासन हिल उठे, राजवंशों ने भृकुटी तानी थी। बूढ़े भारत में भी आई, फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी। दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। कानपुर के नाना की मुँह बोली बहन छबीली थी। लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी वह, नाना के संग खेली थी। बर्छी ढाल कृपान कटारी उसकी यही सहेली थी। वीर शिवाजी की गाथाएँ उसको याद जबानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी, वह स्वयं वीरता की अवतार। देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के वार। नकली युद्ध व्यू की रचना और खेलना खूब शिकार। सैन्य घेरना, दुर्ग तोड़ना, ये थे उसके प्रिय खिलवाड़। महाराष्ट्र कुल देवी उसकी भी आराध्य भवानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मीबाई झांसी में। राजमहल में बजी बधाई, खुशियां छाई झांसी में। सुभट बुंदेलों की विरुदावली सी वह आई झांसी में। चित्रा ने अर्जुन को पाया, शिव से मिली भवानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी।
उदित हुआ सौभाग्य, मुदित महलों में उजियाली छाई, किंतु कालगति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़ियाँ कब भाई, रानी विधवा हुई हाय, विधि को भी नहीं दया आई। निसंतान मरे राजा जी, रानी शोक समानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। बुझा दीप झांसी का तब डलहौजी मन में हर्षाया। राज्य हड़प करने का उसने यह अच्छा अवसर पाया। फौरन फौजें भेज दुर्ग पर अपना झंडा फहराया। लावारिस का वारिस बनकर ब्रिटिश राज्य झांसी आया। अश्रुपूर्ण रानी ने देखा झांसी हुई बिरानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। अनुनय विनय नहीं सुनता है विकट फिरंगी की माया। व्यापारी बन दया चाहता था जब यह भारत आया। डलहौजी ने पैर पसारे अब तो पलट गई काया। राजाओं नवाबों को भी उसने पैरों ठुकराया। रानी दासी बनी बनी दासी अब महरानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। छिनी राजधानी दिल्ली की, लिया लखनऊ बातों बात। कैद पेशवा था बिठुर में, हुआ नागपुर का भी घात। उदयपुर तंजोर सतारा, कर्नाटक की कौन बिसात। जबकि सिंध पंजाब ब्रह्मा पर अभी हुआ था वज्रनिपात। बंगाले मद्रास आदि की भी तो यही कहानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रानी रोई रनिवासों में बेगम गम से थी बेजार। उनके गहने कपड़े बिकते थे कलकत्ते के बाजार। सरेआम नीलाम छापते थे अंग्रेजों के अखबार। नागपुर के जेवर ले लो, लखनऊ के लो नौलख हार।
यूँ पर्दे की इज़्ज़त परदेशी के हाथ बिकानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। कुटियों में थी विषम वेदना, महलों में आहत अपमान, वीर सैनिकों के मन में था अपने पुरखों का अभिमान। नाना धुंधु पंत पेशवा जुटा रहा था सब सामान, बहिन छबीली ने रणचंडी का कर दिया प्रगट आह्वान। हुआ यज्ञ प्रारंभ उन्हें तो सोई ज्योति जगानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। महलों ने दी आग, झोंपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी। यह स्वतंत्रता की चिनगारी अंतर तम से आई थी। झांसी चेती, दिल्ली चेती, लखनऊ लपटे छाई थी। मेरठ, कानपुर, पटना ने भारी धूम मचाई थी। जबलपुर, कोल्हापुर में भी कुछ हलचल उकसानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इस स्वतंत्रता महायज्ञ में कई वीरवर आए काम। नाना धुंधु पंत तांतिया, चतुर अजीमुल्ला सरनाम। अहमद शाह मौलवी, ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक अभिराम। भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम। लेकिन आज जुर्म कहलाती उनकी जो कुर्बानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहाँ खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। लेफ्टिनेंट वॉकर आ पहुँचा, आगे बढ़ा जवानों में। रानी ने तलवार खींच ली, हुआ द्वंद्व असमानों में। जख्मी होकर वॉकर भागा, उसे अजब हैरानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी।
रानी बड़ी कालपी आई, कर सौ मील निरंतर पार। घोड़ा थक कर गिरा भूमि पर, गया स्वर्ग तत्काल सिधार। यमुना तट पर अंग्रेज़ों ने फिर खाई रानी से हार। विजयी रानी आगे चल दी, किया ग्वालियर पर अधिकार। अंग्रेज़ों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी रजधानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। विजय मिली पर अंग्रेज़ों की फिर सेना घिर आई थी। अब के जनरल स्मिथ सन्मुख था, उसने मुँह की खाई थी। काना और मंदरा सखियाँ रानी के संग आई थी। युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी। पर पीछे ह्यूरोज आ गया, हाय घिरी अब रानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार, किंतु सामने नाला आया, था ये संकट विषम अपार। घोड़ा अड़ा नया घोड़ा था, इतने में आ गए सवार। रानी एक शत्रु बहु तेरे, होने लगे वार पर वार। घायल होकर गिरी सिंहनी, उसे वीर गति पानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रानी गई सिदार, चिताब उसकी दिव्य सवारी थी। मिला तेज से तेज, तेज की वह सच्ची अधिकारी थी। अभी उम्र कुल तेईस की थी, मनुज नहीं अवतारी थी। हमको जीवित करने आई, बन स्वतंत्रता नारी थी। दिखा गई पथ, सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। जाओ रानी याद रखेंगे हम कृतज्ञ भारतवासी, ये तेरा बलिदान जगावेगा स्वतंत्रता अविनाशी। होवे चुप इतिहास, लगे सच्चाई को चाहे फांसी। हो मदमाती विजय, मिटा दे गोलों से चाहे झांसी। तेरा स्मारक तू ही होगी, तू खुद मिट निशानी थी।
बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी।
बच्चों, आपने वीरांगना रानी लक्ष्मीबाई की कविता का सस्वर वाचन सुना। अब हम इस कविता का सरल अर्थ समझेंगे।
सिंहासन हिल उठे, राजवंशों ने भ्रकुटी तानी थी। बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी। दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। भारत के बहुत से राजघराने अत्याचारी अंग्रेजों का प्रबल विरोध करने एवं उनके शासन से स्वतंत्र होने के लिए मुकाबला करने को तैयार होने लगे हैं। यह जानकर अंग्रेज शासक परेशान हो उठे। राजघरानों के इस कदम से लंबे समय से गुलामी का जीवन बिता रहे लोगों में फिर से नया उत्साह पैदा हो गया। सभी अपनी खोई हुई आज़ादी का महत्व समझने लगे थे, इसलिए उन्होंने अंग्रेजों को भगाने का निश्चय कर लिया था। चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हरबोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। अंग्रेजों को अधिकार जमाने से रोकने वाली वही तलवार अब फिर सन अठारह सौ सत्तावन में उनके विरोध में उठी थी। झांसी की रानी उस युद्ध में वीर योद्धा की भांति लड़ी। उनकी कहानी हमने बुंदेलखंड के लोकगीत गाने वाले हरबोलों के मुंह से सुनी थी। कानपुर के नाना की मुंह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी वह, नाना के संग खेली थी। बर्छी ढाल कृपाण कटारी उसकी यही सहेली थी। लक्ष्मीबाई कानपुर के नाना साहब की मुंह बोली बहन थी और उनका बचपन का नाम छबीली था। वह अपने पिता की एकमात्र संतान थीं। उन्होंने अपना बचपन नाना साहब के साथ पढ़ते खेलते बिताया था। वह अपनी उम्र की लड़कियों को सहेली नहीं बनाकर बर्छी, ढाल, कृपाण, कटारी आदि शस्त्रों को अपनी सहेली मानती थी। वीर शिवाजी की गाथाएं उनको याद जबानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी।
उन्हें वीर शिवाजी की कहानियां जबानी याद थीं। कवित्री कहती हैं कि वह झांसी की रानी थीं जो वीर योद्धा की भांति लड़ी। उनकी कहानी हमने बुंदेलखंड के लोकगीत गाने वाले हरबोलों के मुंह से सुनी थी। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी, वह स्वयं वीरता की अवतार। देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के वार। नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब शिकार, सैन्य घेरना, दुर्ग तोड़ना, ये थे उसके प्रिय खिलवाड़। उन्हें देखकर लगता था कि वह लक्ष्मीबाई हैं या वीरता में दुर्गा देवी की अवतार हैं। उनके तलवार चलाने के कुशल प्रहार देखकर मराठे प्रसन्न होते थे। नकली युद्ध करना, चक्रव्यूह बनाना, खूब शिकार करना, शत्रु की सेना को घेरना, शत्रु के किले तोड़ना उनके प्रिय खेल हुआ करते थे। महाराष्ट्र कुल देवी उसकी भी आराध्य भवानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी, वह तो झांसी वाली रानी थी। लक्ष्मीबाई महाराष्ट्र की कुलदेवी भवानी की उपासक थीं। कवित्री कहती हैं कि झांसी की रानी उस युद्ध में वीर योद्धा की भांति लड़ी। उनकी कहानी हमने बुंदेलखंड के लोकगीत गाने वाले हरबोलों के मुंह से सुनी थी। हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मीबाई झांसी में, राजमहल में बजी बधाई खुशियां छाई झांसी में, सुभट बुंदेलों की विरुदावली सी वह आई थी झांसी में। वीरांगना छबीली का विवाह झांसी के ऐश्वर्यशाली राजा गंगाधर राव के साथ हुआ और वह रानी लक्ष्मीबाई बनकर झांसी आ गईं। इस अवसर पर राजमहल में बधाई के मंगल उत्सव हुए और खुशियां छा गईं, मानो वे झांसी में वीर बुंदेलों का यशगान बनकर आई थी। चित्रा ने अर्जुन को पाया, शिव को मिली भवानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। राव गंगाधर व लक्ष्मीबाई को देख यूं लगता था जैसे चित्रा को वीर अर्जुन मिल गए या शिव को भवानी। वह झांसी की रानी थी जो वीर योद्धा की भांति लड़ी। उनकी कहानी हमने बुंदेलखंड के लोकगीत गाने वाले हरबोलों के मुंह से सुनी थी।
उदित हुआ सौभाग्य, मुदित महलों में उजियाली छाई, किंतु काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़ियाँ कब भाई, रानी विधवा हुई हाय, विधि को भी नहीं दया आई। रानी के विवाह के बाद झांसी का शुभ भाग्य जाग गया। महलों में प्रसन्नता रूपी प्रकाश छा गया, किंतु समय के उलटफेर में दुर्भाग्य रूपी काले बादल भी घिर आए। भाग्य को तीर चलाने वाले हाथों में चूड़ियाँ पहना जाना अच्छा नहीं लगा और दुख की बात है कि रानी लक्ष्मीबाई विधवा हो गई। भाग्य को भी उन पर दया नहीं आई। निसंतान मरे राजा जी, रानी शोक समानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। राजा गंगाधर राव निस्संतान ही मृत्यु को प्राप्त हो गए। रानी असीम दुख में डूब गई। कवित्री कहती हैं कि वह झांसी की रानी थी जो वीर योद्धा की भांति लड़ी। उनकी कहानी हमने बुंदेलखंड के लोकगीत गाने वाले हरबोलों के मुँह से सुनी थी। बुझा दीप झांसी का तब डलहौजी मन में हर्षाया, राज्य हड़प करने का उसने यह अच्छा अवसर पाया। फौरन फौजें भेज दुर्ग पर अपना झंडा फहराया, लावारिस का वारिस बनकर ब्रिटिश राज्य झांसी आया। राजा गंगाधर राव की मृत्यु पर अंग्रेज गवर्नर लॉर्ड डलहौजी बहुत प्रसन्न हुआ, क्योंकि उसे झांसी का राज्य अपने अधिकार में लेने का अच्छा अवसर मिल गया। उसने बिना देरी किए अपनी फौजें भेजकर झांसी के किले पर अधिकार कर अपना झंडा फहरा दिया। इस प्रकार बिना राजा की झांसी का वारिस ब्रिटिश राज बन गया। अश्रुपूर्ण रानी ने देखा झांसी हुई बीरानी थी, बुंदेले हरबोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रानी ने आँसू भरी आँखों से देखा कि झांसी उजड़ रही थी। कवित्री कहती हैं कि वह झांसी की रानी थी जो वीर योद्धा की भांति लड़ी। उनकी कहानी हमने बुंदेलखंड के लोकगीत गाने वाले हरबोलों के मुँह से सुनी थी।
अनुनय विनय नहीं सुनता है विकट फिरंगी की माया। व्यापारी बन दया चाहता था जब यह भारत आया। डलहौजी ने पैर पसारे, अब तो पलट गई काया। राजाओं नवाबों को भी उसने पैरों ठुकराया। अंग्रेज़ों द्वारा झांसी को अपने राज्य में मिलाए जाने पर रानी ने उसे लौटाने की विनम्र प्रार्थना की, परंतु अंग्रेज़ों ने नहीं सुनी। एक समय वह था जब अंग्रेज़ भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में साधारण व्यापारी बनकर आए थे और भारत के राजाओं की दया चाहते थे। लॉर्ड डलहौजी ने धीरे धीरे अंग्रेज़ शासन का विस्तार किया। समय ऐसा बदला कि जिन राजाओं और नवाबों से वे तब दया मांगते थे, उन्हीं को अब महत्व नहीं देते थे। रानी दासी बनी बनी यह दासी अब महारानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी, वह तो झांसी वाली रानी थी। ईस्ट इंडिया कंपनी अब शासिका थी। झांसी उसके अधीन थी। रानी हुक्म मानने के लिए बाध्य। कवित्री कहती हैं कि वह झांसी की रानी थी जो वीर योद्धा की भांति लड़ी। उनकी कहानी हमने बुंदेलखंड के लोकगीत गाने वाले हर बोलों के मुँह से सुनी थी। छिनी राजधानी दिल्ली की, लखनऊ छीना बातों बात। कैद पेशवा था बिठूर में, हुआ नागपुर का भी घात। उदयपुर, तंजोर, सतारा, कर्नाटक की कौन बिसात। जबकि सिंध पंजाब ब्रह्म पर अभी हुआ था वज्र निपात। अंग्रेज़ों ने दिल्ली पर अपना अधिकार कर लिया। लखनऊ को भी उन्होंने जीत लिया। बिठूर के पेशवा बाजीराव को बंदी बना लिया गया तथा नागपुर पर भी घातक आक्रमण किया। उदयपुर, तंजोर, सतारा, कर्नाटक आदि भी अंग्रेज़ों के सामने नहीं ठहर सके। सिंध, पंजाब और बर्मा, जिसे आज हम म्यांमार कहते हैं, आदि का भी भयानक नाश हुआ था। बंगाले, मद्रास आदि की भी तो यही कहानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी।
यही हालत बंगाल और मद्रास मद्रास जिसे आज हम चेन्नई के नाम से जानते हैं, इनकी भी हुई। कवित्री कहती हैं कि वह झांसी की रानी थी जो वीर योद्धा की भांति लड़ी। उनकी कहानी हमने बुंदेलखंड के लोकगीत गाने वाले हरबोलों के मुँह से सुनी थी। रानी रोई रनिवासों में बेगम गम से थी बेजार। उनके गहने कपड़े बिकते थे कलकत्ते के बाजार। सरेआम नीलाम छापते थे अंग्रेज़ों के अखबार। नागपुर के जेवर ले लो, लखनऊ के लो नौलख हार। जिन राजाओं के राज अंग्रेज़ों ने छीन लिए, उनकी रानियाँ रनिवासों में रो रही थी। और जिन नवाबों की रियासतें छिन गईं, उनकी बेगमें भी बहुत दुखी थीं। उनके आभूषण और कपड़े कलकत्ता के बाज़ार में बेचे जा रहे थे। अंग्रेज़ों के अखबार उनकी नीलामी की खबरें खुलेआम प्रकाशित करते थे कि नागपुर के जेवर और लखनऊ के प्रसिद्ध बेशकीमती हार बिक रहे हैं, खरीद लें। यूँ पर्दे की इज़्ज़त परदेशी के हाथ बिकानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। वे गहने जो पर्दे में रहने वाली रानियों की शोभा बढ़ाने की इज़्ज़त पाते थे, अंग्रेज़ों द्वारा बेचे जा रहे थे। कवित्री कहती हैं कि वह झांसी की रानी थी जो वीर योद्धा की भांति लड़ी। उनकी कहानी हमने बुंदेलखंड के लोकगीत गाने वाले हर बोलों के मुँह से सुनी थी। कुटियों में थी विषम वेदना, महलों में आहत अपमान, वीर सैनिकों के मन में था अपने पुरखों का अभिमान। नाना धुंधु पंत पेशवा जुटा रहा था सब सामान। बहीन छबीली ने रणचंडी का कर दिया प्रकट आह्वान। झांसी की प्रजा अंग्रेज़ों के अधिकार से बहुत दुखी थी और महलों के निवासी अपमान अनुभव कर रहे थे। झांसी के वीर सैनिकों के हृदय में अपने पूर्वजों की वीरता पर गर्व था। वे अंग्रेज़ों से बदला लेना चाहते थे। नाना धुंधु पंत और पेशवा युद्ध करने के लिए आवश्यक सामग्री एकत्रित कर रहे थे।
उनकी बहन छबीली यानी रानी लक्ष्मीबाई ने स्त्रियों का आह्वान स्वतंत्रता रूपी यज्ञ के लिए किया। हुआ यज्ञ प्रारंभ उन्हें तो सुई ज्योति जगानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। उन्होंने स्वतंत्र यज्ञ प्रारंभ किया और लोगों के मन में स्वतंत्रता की ज्योति को जगाया। कवयित्री कहती हैं कि वह झांसी की रानी थी जो वीर योद्धा की भांति लड़ी। उनकी कहानी हमने बुंदेलखंड के लोकगीत गाने वाले हर बोलों के मुंह से सुनी थी।
हम कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा लिखी गई रानी लक्ष्मीबाई के जीवन पर आधारित कविता झाँसी की रानी का अध्ययन कर रहे थे। आज हमने अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के बारे में जाना, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के जीवन एवं उनके अदम्य शौर्य के बारे में जाना। हमें इस कविता के माध्यम से यह जानकारी हुई कि उन्हें बचपन से ही घुड़सवारी करना, युद्ध के लिए व्यूह रचना करना, तलवार चलाना आदि में रुचि थी। झांसी के राजा और अपने पति गंगाधर राव की मृत्यु के पश्चात अंग्रेजों द्वारा झांसी पर अधीनता स्थापित की गई। अंग्रेज अपने साम्राज्य का विस्तार करते चले गए। जिन राजाओं के राज छिन गए उनके साथ बुरा व्यवहार किया जाता था, उनके कपड़े गहने सब नीलाम किए जाते थे। बच्चों, कविता के शेष भाग का अध्ययन हम आगामी कक्षा में करेंगे। मैं अब आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार।